हे गाईज स्वागत है आपका अन्लॉक UPSC में इस वीडियो में आप जान पाओगे UPSC 2020 की एक्जाम डेट जो बहुत इंपॉर्टेंट है इस वीडियो को पूरा ध्यांस देखें UPSC प्रिलिम्स एक्जाम का नोटिफिकेशन 12 फेवरी को अवाइलेबल होगा same date से आप application form fill up कर सकते हो application form fill up करने का last date जो है वो है 3rd of March दोस्तो 12 फेवरी से 3 March के बीच में आपको form anyhow fill up कर लेने है क्यों क्यों क्योंकि 3rd of March के बाद आप form fill up नहीं कर पाओगे क्योंकि date over होने के बाद आप form fill up नहीं कर सकते हो जो भी कुछ होता है online होता है पिलिम्स exam का admit card आपको 9th में से 31st में के बीच में available होगा आप कभी भी download कर सकते हो दोस्तों पिलिम्स exam जो है वो 31st में को होगा एक दिन का exam होता है जिसमें 2 paper लिए जाते GS1 और GS2 इस exam के बाद आपको इसका result आएगा August में अगर आप पिलिम्स exam qualify कर लेते हो तो आप मेंस exam के लिए appear होना चाहोगे उसके लिए आपको admit card चाहिए होगा जो कि September में release होगा आपका admit card आप September में कभी भी admit card download कर सकते हो UPSC 2020 में जो मेंस exam है वो 5 दिन का होगा जो कि 18th of September से 27 September के बीच में हो जाएगा इस मेंस exam का जो final result है वो January 2021 में आएगा उसके बाद आपको interview और personality test के लिए बुलाया जाएगा जो कि second week of February में होगा तो hope आप समझ गया होगे जो important dates है UPSC के लिए अगर अच्छा लगा शेयर करें और अगर आप beginner है तो first step to crack IAS जो की हमारे चैनल पॉलेड़ी अवाइलेबल है जरूर देखें धन्यवाद